घर बेटे पैसे कमाने की टिप्स पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें जिससे कि जब भी हम नया वीडियो अप्लोड करेंगे आपको सबसे पहले जानकारी प्राप्त हो जाएगे नमस्कार दोस्तों Solid Business Ideas YouTube चैनल में आप सभी का सवाकत है आज फिर एक नया बिजनेस लेकर आए हम दोस्तों आज हम बात करेंगे स्वाबन या स्वाबन बोल भी हो सकते हैं इसको केक बिजनेस के बारे में इस तरीके के साबन आप बना पाएंगे इस बिजनेस टिप्स और इ रपोर्ट किया थी उससे अंस लिए गए हैं तो इस बिजनेस में आप सीखें किस तरीके साब महीने का एक लाग से दो लाग या इससे भी ज्यादा कमा सकते हैं तो दोस्तों चलिए फिर स्टार्ट करते हैं तो पहला हम वीडियो में हम क्या-क्या कंटेंट है और क्या-क्य देना है और कौन सा स्टेंडर्ड इसको गवर्न करता है तीसरे नमर पर आप एक प्रोजेक्ट रुपोर्ट बनाते हैं तो उस प्रोजेक्ट को तयार करने में कितना समय लगेगा मतलब सीडूर उसकी बात करेंगे चोथे नमर पर हम बात करेंगे कि यह सो पाकर बंती किस तरीके से हैं और पांचवा नमर बहुत ही इंट्रेस्टिंग और सबसे महत्रबून है कि कुई इसमें हम बात करने वाले हैं कि कितनी लागत होगी और कितनी कमाई होगी जैसे कि लेंड कितना लगेगा एकुपमेंट कितना लगेगा मजीन कितना लगेगा रॉ माटीरियल क कितना लगेगा, इस टाब, लेवर, पावर, एड्सेक्टरा पूरी जानकारी, इस एक हम स्लाइड में बात करेंगे जो की फाइनेशियल आस्पेक्ट है, आगे बात कर लेते हैं दोस्तों की फाइनेशियल एनलेसिस, जिस में हम बात करेंगे कितना कॉस्ट अप प्रोडक्श बात कर लेते हैं दोस्तों के आकर सावन का बिजनिस क्या है तो सौब जिसे हम हिंदी में सावन भी कहते हैं का बिजनिस साथ बहुत फलफूल रहा है क्योंकि साहे दी घर का कोई मेंमर हो जो सावन का इस्तमाल नहाने में ना करता हो इसलिए सावन के बिजनिस कर आप अपना quality एवं सावन का प्रकार बदलता है जो भी product बनेगा वो हाई quality और उसमें pH की मात्रा भी सही होने चाहिए क्योंकि अगर pH की मात्रा ज़्यादा रहेगी तो इसका असर आखों पर पड़ता है हम सौप की business की पूरी जानकारी देंगे जिसमें आपको raw material, machine, अपलोड करते रहते हैं चलिए फिर आगे बढ़ लेते हैं market potential क्या है देखिए हर घर में इस्तमाल होने बाला product है इसलिए इसमें market की value बहुत ज़्यादा है बस आपको आपके market में आपके brand जो भी आप तियार कर रहे हैं उसको इस तरीके से बनाना है कि आपके ही product की हर जगे मांग रहे तो ये तो हुआ हमारा market potential अगला हमारा point है quality control और standard देखिए pH की मात्रा कितनी होनी चाहिए acid कितना होना चाहिए total number of fatty matter कितना होना चाहिए moisture कितना होना चाहिए इस एक standard में दिया गया है इस एक standard के अनुशार इस standard के बारे में आप जानकारी ले लिजिए net पे डालके और साथ में आप जहां से raw material करीद रहा है जहां से machine करीद रहा है वहां से भी जानकारी ले सकते हैं कि आगर ये सब जो quality control वाले matter है ये कितने रखना है तो quality जरूर matter करता है क्योंकि ये आँखों में skin में कोई problem ना करें इसलिए आप इस एक standard के हिसाब से अपने product की quality maintain करें आगे बढ़ लेते हैं कि हम ये पहले से presumption करते हैं पहले से मान के चलते हैं कि हमारा 6 दिन का जो भी मैं ये जानकारी दे रहा हूं ये एक ऐसे project पर depend है आपका capacity रहेगी ठीक है इस product की एक और खासियात यह है कि आप ये shop तो बनाई सकते हैं साथ में अलग तरीकी shop भी इस manufacturing unit या जो हम project report बता रहा है इस project report से बना सकते हैं आगे बात कर लेते हैं दोस्तों कि आखिर इसमें समय कितना लगेगा देखिए आपको registration कराना पड़ेगा unit का तो उसमें एक दिन लगेगा lawn अगर आप section कराना चाहते हैं section कराना चाहते हैं किसी bank से तो उसमें लगबख दो महीने का समय लगता है क्यों की तरह तरह के document लगते हैं वो document आपको गट्टे करने पड़ते हैं और pollution control board का NOC लगेगा उसमें भी एक महीने का समय लगेगा इसमें भी कई तरह की document आपको देने पड़ते हैं उसकी जानकारी आप pollution control board से ले सकते हैं अगर आपने फिर उसके बाद machine ले लिए तो उसके installation में लगबख एक महीने का समय लगता है पिर आपको commercial power connection लेने पड़ेगा उसका भी एक महीना लगता है पिर आपको आपके machine का testing करना पड़ेगा उसका भी एक महीना लगता है मतलब लगबख आप अगर आज सोचते हैं इस business को अच्छे तरीके से करने के लिए तो लगबख साथ महीने बाद आप इस business में production ले सकते हैं मतलब साथ महीने बाद आप इस business को अच्छे तरीके से start कर सकते हैं अगे बढ़ लेते हैं टेकनिकल आसपेक्ट की बात कर रहा है तो इसमें क्या है कि आपको कुछ material लेने पड़ेंगे वो material मैं आपको बता रहा हूँ यहाँ पर जैसे के coconut oil यह 50 kg रहेगा हमारे इस अगर हमारी यह report है उस report के according अगर दूसरे नमबर पर टेलो है यह caustic soda है color है और इसके अलावा आपको color green लेना पड़ेगा और वर्गा मोट oil है, जैसमीन oil है, लेवेंडर oil है, पाम oil है, लेमन oil है, सेडार बुड है, टिंक्चर है, यह तमाम तरीके कि जितने भी यह raw material है यह raw material की जानकारी मैं आपको description में दूँगा आप उन manufacturer से बात करें, यह raw material सभी आसानी के साथ उपलग्द रहेंगे, यह मेरी guarantee है आगे बात कर लेंदे कि आखिर इसकी manufacturing process क्या है, देखिए दोस्तों, यह raw material है, यह swap oil और fats रहता है मतलब vegetable oil भी हो चकता है, और यह animals का भी fats हो सकता है, यह depend करता है, तो आप जो भी swap start करना चाहते हैं, अगर vegetable oil से करेंगे तो यह बहुत अच्छा रहेगा और आपको यह raw material के health से high purity रखना है, उस साथ में ही आपको pH भी balance करना है, जिससे कि आसानी के साथ आपका product इसकीन के लिए ज्यादा effect ना करें, ठीक है, अगर बात करें कि आप ज्यादा pH कर लेंगे तो यह इसकीन के लिए सही नहीं रहेगा, इसलिए pH भी आपको balance करना होत है, जिसको बोलते है, sodium hydroxide, उसको लाइब होते है, यह sodium hydroxide भी मिलाना पड़ता है, इसके अनुसार यह vegetable oil और sodium hydroxide दोनों को मिलाने के लिए बाद, एक सफोनिक्फिकेशन एक process होती है, जो सफोनिक्फिकेशन क्या करता है, कि जो alkali हम sodium hydroxide और vegetable oil बनाते है, इन दोनों को reaction होती ह है, आप glycerine या sorbitol मिला सकते हैं, यह भी आपके एक तरीके से anti-vacterial quality बढ़ाते हैं, आपकी swap का और तमाम तरीकी की आप raw material मिला सकते हैं, इसकी जानकारी आपको description में लिंक के दी है, raw material manufacturer उन से भी ले सकते हैं, कि आपके other क्या-क्या raw material मिला सकते हैं, अब बात कर लेते हैं इक इस तरीके से बनता है, दो स्टेप में बन सकता है, आपको सबसे पहले swap का preparation of swap base बनाना पड़ेगा, फिर उससे एक final product बनाना पड़ेगा, तो swap बनाने के लिए अगर हम बात करें तो आप उसमें perfume मिला सकते हैं, आपको क्या करना है कि oil और hydrogen, जो sodium hydroxide है, उसको अच्छे तरीके से मिलाना है, और इस तरीके से उसको मिलाना है, उस सब तमाम तरेवी raw material मिलाने के बाद, आपको उसको मोल्ड में डाल देना है, और जो भी मोल्ड आपका सांचा रहेगा, उस सांचे के हिसाब से उतनी ग्राम का swap बन जाएगा, हम यहां पे 100 ग्राम के swap की बात कर र रहेगी क्योंकि पूरी तरीके से आपकी जो इसके नहीं उसके लिए सही नहीं रहेगी, तो इस तरीके से आपको बहुत अच्छे तरीके से उप्टिमाइज करना है, कि हाइशोडियम, हाइडो और जो ऑईल है, वो अच्छे तरीके से मिलें, जो की effective रहे आपकी swap के लिए तो यह तो manufacturing process हुई, financial aspect में हम पहले ही बात कर चुके हैं, यह 7 point के बारे हम बात करें, चले 1 by 1 देख लेते, land और building, देखी दोस्तों, यह बाला जो point मैं बता रहा हूँ, उन लोगों के लिए यह 5 लाग रुपे लगने बाला है, जिन लोगों के पास जमीन नहीं है, लेकिन सिटी का, तो मैं यह मान के चलता हूँ, कि यह पैसा आपका variable रहेगा, मतलब आप जिस सिटी के लिए जगे ले रहे हैं, उस सिटी में यह पैसा रहेगा, तो यह डिपेंड करता है, उसका यह 5 लाग से कम भी हो सकता है, यह 5 लाग से जादा भी हो सकता है, लेकिन आपको covered 500 स्क्वेर फीड में आपको चाहिए और uncovered भी चाहिए 200 स्क्वेर फीड तो इस तरीके से 5 लाग लगवक आपका खर्चाने वाला है, आगे बात कर लेते हैं कि मसीनरी क्या क्या लगेगी, तो यह लगवक नौ तरीकी मसीनरी में खर्चोने वाला पैसा है, जो कि 1 लाग के लगेंगे, जो कि 100 kg क्वालिटी की रहते हैं और 4 रहते हैं, तो 7000 रुपे के लगेंगे, मैल्टिंग पैंस लगेगा, 8000 का, लाइस स्टोरिस टेंग जो आप सोडियम हाइड उकसाई ले रहा है, वो 50 लीटर का लेना पड़ेगा, उसमें 4 लेने पड़ेंगे, तो 6000 है, फ साथ मेंगे आपको institutional, electrification, CAblem 2,000 रुपी, इस तरीके से एक लाँ कंश रुपी ये लगने वाला है, तो 6 रुपी अमक्रे नजगी Is 효ba बने, लगबल और 6 रुपी आपको इस बिजनिस में लगने वाला है, lock out आग तो यह हम बात कर चुके हैं कि यह आपको रहा मेटेरियल लगेंगे घर बात करें तो आपको कुनोइट ऑई अगर एक हजार केजी लेते हैं तो एक लाग सतर हजार ये लगेगा आपका चील ओई लगेगा 50,000 रुपी का लाय लगेगा चूदा हजार रुपी का डाइब का पान्च-हजार रुपे का फर्व依 लगे गा, फर्फ्म लगेगा 5,000 रुपे का, पैकिंग मटीरियल लगने वाला है, 10,000 रुपे का, इस तरीके से टूटल दो लाइब पचाहस जार रुपे आपका raw material packaging में खर्च होने वाला है जिस project रुपेट की मैं बात कर रहा हूँ ये एक महीने का खर्च है आगे बात कर लें other expenses दूसरे expenses री power electricity लगेगी आपको 3000 रुपे की पर मन water charge 500 का लगने वाला है maintenance और रुपेट 4500 का लगेगा printing stationery 2000 मान के चलिए car trade transporting charge 4000 का मन के चलिए selling publicity 4000 टेलीफॉन 1200 insurance ये इस तरी किसमे लागे 20,000 रुपे ये हो गया पर मन देखिए ये कम ज़ादा हो सकता है मैं ये नहीं बोला हूँ कि इतना ही लगेगा आप आपकी जगे के हिसाब से ये पैसा उपर नीचे हो सकता है अब आगे बढ़ लेते कि आपकी working capital कितनी लगेगी देखिए हम एक महीने का अगर raw material की बात करें तो धाई लाग लग रहा है salary और wages की बात करें तो 40,000 लग रहा है और दूसरे expense की बात करें तो 20,000 लग रहा है तो total 3,10,000 रुपे आपका एक महीने का खर्च आएगा एक महीने के सावन मनाने में यह working capital है यह मैंने machine और land का अलग से रखाया machine और land को मैंने नहीं मिलाया है तो यह working capital है आपको तो यह 3,10,000 आपका लगेगा total capital investment अब यहाँ पे आगे देखिए यह 3,10,000 जो अभी बताया है मैंने 3,10,000 यह machinery के लिए आप अगर मान के चलें तो यह building के लिए 5,000,000 तो यह machine के लिए आप देख लिए 1,000,000,000,000,000,000,000,000 9,10,000 लगवग आपका खर्च होने बाला है पहले महीने में जब आप इस business को start करेंगे अगर आप इसका लॉन लेते हैं तो 25% आपको देना होता है मतलब 2,27,000 से आप इस business को start कर सकते हैं और government आपको लॉन देगी 6,82,500 मुद्रा योजना के तहत आप यह 6,82,500 का लॉन ले सकते हैं रोस्तों ठीक है तो आप देख लीजे आप 31,110,000 रुपे आपको परमंद खाचा रहा है financial analysis तीन टाइप से करेंगे कि cost of production कितनी है sales कितना हो रहा है profit analysis कितनी हो रही है तो अगर बात करें तो total आपकी cost तीन लाग दस जार है परमंद यह हमने अभी बात की है अगर आप बात करें कि total capacity product की total capacity city हम बात मान के चलते हैं कि 31,000 परमंद आएगा जो मैंने अभी बताया है जितना भी product बताया है मैंने इतना सब सामान लेने के बाद आप 31,000 टोटल केजी आप product बना सकते हैं अब बात कर लेती कि 2% based हो जाएगा लगबग 62,000 आपका based हो जाएगा net production 3038 ठीक है और number of shop कितने बने अगर 100 ग्राम की है तो number of shop कितने बनने वाली है 30,380 shop बन जाएगी और एक साबुन पर आपको 13 रुपे का बेंच रहे हैं 13 रुपे का बेंच रहे हैं इन्टू कर लेते हैं इसका तो इस तरी के 3,94,940 रुपे आपको total return निकल रहा है आगे बास कर लेते हैं देखिए 3,94,000 return है 3,10,000 आपने रुपे लगाए हैं 84,940 पर मंत आपको ये पैसा मिल रहा है इसमें अगर 30% tax को माइनस कर देते हैं तो लगबख 60,000 रुपे प्रती महीना आप कमा सकते हैं बिजनिस में 60,000 परती महीना आपका आजाएगा और आप बात कर लेते हैं कि मैनुफेक्चर में सप्लायर देखिए ये जो 5 हैं ये मैंने डिटेल दी हैं डिस्क्रिप्शन आप वहां से ये मसीनरी के जो सप्लायर उनसे जानकारी ले सकते हैं और इसी तरीके से मैंने रौ मिटेरियल से रिलेटेड सम्मंदित भी ये सभी ट्रिस्क्रिप्शन में दी हैं और वहां से जानकारी ले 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 और दोस्तों अगर आप इस बिजनिस को स्टार्ट करना चाहते हैं तो सबसे पहले अच्छे से इसकी करता है आगे प्रोसीर तोस्त की भी जानकारी आप अच्छे से ले इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छे लगे तो वीडियो को लाइक करें अगर आप नए हैं तो चैनल को सबस्क्राइब करना न भूलें और अधिक जानकारी अगर आप चाहिए तो कमेंट भी कर सकते हैं आगे की वीडियो में फिर मिलेंगे तब तक के लिए जैहिन जैवारत घर बेटे पैसे कमाने की टिप्स पाने के लिए चैनल को सबस्क्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें जिससे की जब भी हम नया वीडियो अपलोड करेंगे आपको सबसे पहले जानकारी प्राथ हो जाएगी